Welcome to totaltaste Niski's kitchen. Please subscribe the channel. आज हम niskiskitchen में बनाते हैं बादाम और काली मिर्च का पाउडर। इसको आप बादाम की फंकी भी बोल सकते हैं। उसके लिए हमने काली भूरी मिर्च ले ली है, कुछ बादाम ले लिए हैं और ये हमने ले लिया है बूरा। अब हम बादाम और काली मिर्च को कूट लेंगे। हमने इसका एक दरदरा पाउडर बना लेना है। आप इसका पाउडर बनाकर स्टोर भी कर सकते हैं या फिर आप इसको साथ के साथ भी बना सकते हैं। आप आठ से दस बादाम में तीन से चार काली मिर्च का ही इस्तेमाल करें, काली मिर्च का ज़्यादा इस्तेमाल ना करें। और अब आपने इसको कूट लेना है और कूटने के बाद हम आपको दिखाते हैं आपने इतना दरदरा इसका पाउडर बनाना है। हमारा पाउडर बनकर तैयार हो गया है। अब गैस का फ्लेम ऑन कर दें। गैस का फ्लेम ऑन करने के बाद मैंने इस पर स्टैंड लगा दिया है क्योंकि हम इसको छोटे बर्तन में बनाएंगे। हमने इस पर एक कटोरी सेट कर दिया है और उसमें डाल देना है आपने एक चम्मच देसी घी। आपने इसको बनाने के लिए देसी घी का ही इस्तेमाल करना है। आप इसमें डालडा या फिर रिफाइंड का इस्तेमाल ना करें। और जब आपका घी अच्छी तरह मेल्ट हो जाए तब आपने डाल देना है इसमें बादाम का पाउडर। बादाम का पाउडर डालने के बाद आप इसको गोल्डन ब्राउन होने तक भून लें। आप इसको मीडियम लो फ्लेम पर ही भूनें। अगर हाई फ्लेम पर भूनेंगे तो आपका बादाम का पाउडर जल जाएगा और आपकी फंकी tasty नहीं बनेगी। इसमें से एक भीनी भीनी खुशबू आनी भी स्टार्ट हो जाती है जब यह अच्छी तरह भुन जाता है। और ये देखिए इसका कलर चेंज हो गया है और हमारा जो बादाम है वह भुनकर तैयार हो गया है। जब यह अच्छी तरह भुन जाएगा तब आपने गैस का फ्लेम कर देना है ऑफ और उसके बाद हम इसमें डालेंगे बूरा। ये देखिए इसका कलर पूरा चेंज हो गया है और अब हम इसमें बूरा डाल रहे हैं। बूरे की जगह आप इसमें देसी खांड का इस्तेमाल भी कर सकते हैं या फिर आप इसमें जागरी पाउडर और गुड़ का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। और हमारी स्वादिष्ट जो बादाम की फंकी है वह बनकर तैयार हो गई है। आप इसको गर्म दूध के साथ खाएं। यह खाने में स्वादिष्ट भी होती है और हमें सर्दी जुकाम से भी बचाती है। अगर आपको सर्दी जुकाम या फिर सर दर्द की प्रॉब्लम है तो आप इस फंकी का इस्तेमाल कर सकते हैं। यह हमारी आंखों की रोशनी के लिए भी काफ़ी फ़ायदेमंद होती है। चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलें, बेल आइकन दबा दें और भी इंटरेस्टिंग वीडियोस देखने के लिए स्क्रीन को टच करें। Thank you.